नमस्कार, स्वागत है आपका DTV News में। दोस्तों, आपने DTV News देखना शुरू कर दिया है, उसी के साथ हम आपको बता दें कि एक दुखद खबर है। जी हाँ, यानी कि 23 जून का दिन था, बीते हुए कल का दिन था, मंगलवार का दिन। उसी के शाम सात बजे के करीब पुन्हाना से एक ट्रैक्टर जाता है और होडल साइड से, होडल की ओर से एक बाइक पे तीन लोग आते हैं। उसी के साथ नीमका गांव के समीप उन लोगों की भिड़त हो जाती है, टक्कर हो जाती है और टक्कर इतनी भयंकर कि उसमें मौके पर दो लोगों की जान चली जाती है। जी हाँ दोस्तों, दो लोगों की जान चली जाती है और जो तीसरा व्यक्ति बाइक पे था वो बाइक सवार तीन लोगों में से दो की जान चली गई, लेकिन एक व्यक्ति की हालात अभी भी नाजुक और गंभीर बताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, उनको पुन्हाना अस्पताल ले जाएगा, वो भी आपको हम बता दें दोस्तों, ट्रैक्टर पर ट्रैक्टर पर उन लोगों को पुन्हाना ले जाया गया। उसके बाद उनको रेफर मांडीखेड़ा अलाफिया हॉस्पिटल किया गया और अभी भी उनका जो शरीर है वहीं पर है, वो शवगृह में रखा गया है उनके शरीर को, और अभी वो पोस्टमार्टम उनका नहीं हुआ है और अभी घर नहीं आया है। उसी के साथ मैं बता दूं दोस्तों, जो लोग हैं उनकी पहचान मैं आपको बता दूं, उनका नीमका गांव से वो लोग संबंध रखते थे, जिनकी भिड़त में इस एक्सीडेंट में उनकी जान चली गई। एक उनका बता दें इमरान सन ऑफ सदरू है और दूसरे का नाम अरशद सन ऑफ रिसाल है। उनमें से एक व्यक्ति की अभी हालात गंभीर है और दो लोग जिनका मैंने आपको नाम बताया, जिनका जिक्र किया है, अरशद सन ऑफ रिसाल और उसी के साथ इमरान सन ऑफ सदरू, इन लोगों की जान चली गई। उनको अभी भी मांडीखेड़ा हॉस्पिटल अल्फिया में रखा गया है और उसी के साथ इन लोगों को एम्बुलेंस तक की सुविधा नहीं हो पाई और उसी के साथ इनको ट्रैक्टर में पुन्हाना ले जाया गया, लेकिन अब इनकी मौके पर ही मौत हो गई थी। इन लोगों की जान मौके पर ही चली गई थी भिड़त होने के बाद ही, और इन लोगों को फ़िलहाल में मांडीखेड़ा हॉस्पिटल रखा गया है। उसी के साथ दोस्तों हम बता दें, आप हमारे साथ लगातार इसी तरह जुड़े रहिए, क्योंकि एक दुखद खबर आज हमने आपको दी कि ये नीमका के समीप एक एक्सीडेंट होता है जिसमें दो लोगों की मौके पर जान चली जाती है और उसी के बाद जो तीसरा है व्यक्ति, उसकी अभी भी हालात नाजुक बनी हुई है। बने रहिए आप हमारे साथ DTV News पर। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें, क्योंकि ये गरीब परिवार से संबंध रखते थे, ये भी उनका कहना है। बाकी आगे इनके परिवार से जानकारी लेते हैं और किस तरह की बातें हैं वो आपके सामने करते हैं। बने रहिए आप हमारे साथ DTV News पर। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर इस वीडियो पर आपकी कोई राय है तो नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। और हाँ, देश और दुनिया की तमाम खबरों से वाकिफ रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें।